जय श्री गणेश, हर हर महादेव। दोस्तों, आज हम जान लेते हैं अनंत चतुर्दशी व्रत की तिथि, व्रत नियम और pujavidhi. अनंत चतुर्दशी का पर्व भाद्रपद शुक्ल चतुर्दशी को मनाया जाता है। इसमें भगवान अनंत की पूजा की जाती है। इसमें व्रत का संकल्प लेकर अनंत सूत्र बांधा जाता है। कहा जाता है कि इसको धारण करने से संकटों का नाश होता है, साथ ही व्यक्ति का जीवन सुख समृद्धि से भर जाता है। इस बार अनंत चतुर्दशी 28 सितंबर गुरुवार को पड़ रही है। अनंत चतुर्दशी कब है? इस साल अनंत चतुर्दशी 28 सितंबर गुरुवार को पड़ रही है। अनंत चतुर्दशी की पर्व भाद्रपद शुक्ल चतुर्दशी को मनाया जाएगा। इस दिन भगवान विष्णु के अनंत रूप की पूजा की जाती है। इसमें व्रत का संकल्प लेकर अनंत सूत्र बांधा जाता है। माना जाता है कि इसको धारण करने से संकटों का नाश होता है। इस दिन भगवान विष्णु के भक्त पूरे दिन का उपवास रखते हैं और पूजा के दौरान पवित्र धागा बांधते हैं। भगवान गणेश का विसर्जन भी इसी दिन किया जाता है। इसी दिन श्री हरि और माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। इस दिन ganeshvisarjan किया जाता है, क्योंकि गणेश भगवान की स्थापना करने के पूरे दसवें दिन उसका विसर्जन करने का विधान है। अनंत चतुर्दशी वाले दिन बहुत सारे लोग व्रत भी करते हैं। वैसे तो फलाहारी खाने में लोग कट्टू के आटे से बनी चीज़ें, आलू या साबूदाना ज़्यादा खाया जाता है। इसी दिन तिल, घी, खांड, मेवा एवं खीर इत्यादि से हवन करके यथासंभव गोदान, शय्यादान और अन्नदान का भी विधान है। इसके बाद केले के वृक्ष का भी पूजन करना चाहिए। सामर्थ्य अनुसार चौदह ब्राह्मणों को भोजन कराकर अपना व्रत समाप्त करें। इस दिन नमक का सेवन ना करें। दोस्तों, अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु के अनंत रूप की पूजा की जाती है। इस दिन सबसे पहले स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करके इस व्रत का संकल्प लें। इसके बाद मंदिर में कलश स्थापना करके भगवान विष्णु की तस्वीर लगाएं। घर में गंगा जल का छिड़काव करें। फिर सूर्य देव को जल अर्पित करें। अब एक डोरी को कुमकुम, केसर और हल्दी से रंग कर इसमें चौदह गांठें लगा लें। परिवार में जितने सदस्य हैं उतना ही संख्या में विष्णु जी को अनंत रक्षा सूत्र अर्पित करें। इसके साथ ही भगवान विष्णु को अक्षत, फल, धूप, दीप, नैवेद्य, इत्र, चंदन आदि अर्पित करें। फिर भगवान विष्णु की आरती करें और उनके मंत्रों का जाप जरूर करें। दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चौदह साल तक लगातार अनंत चतुर्दशी का व्रत रखने से विष्णु लोक की प्राप्ति होती है। जब पांडव जुए में अपना राज्य हार कर वन में कष्ट भोग रहे थे, तब भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें अनंत चतुर्दशी व्रत करने की सलाह दी थी। पांडवों ने अपने वनवास में हर साल इस व्रत का पालन किया था। धार्मिक मान्यता है कि लंबे समय से बीमारी से जूझ रहे लोगों को अनंत चतुर्दशी का व्रत रखना चाहिए। इसके साथ ही ग्रह कलेश में से भी छुटकारा पाने और घर में सुख शांति के लिए भी अनंत चतुर्दशी का व्रत बेहद लाभकारी माना जाता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दें, कमेंट में श्री हरि विष्णु लिख दें।